Good morning student, welcome back to online classes. Today we are going to learn class 4th subject maths chapter number 13 Field and Fences. जैसे कि आपको चैप्टर नंबर, चैप्टर के नेम से लग रहा है कि Field and Fences के बारे में हम यहाँ पे पढ़ना है। Field मीन्स कोई एक ग्राउंड हो सकता है, किसी एक सरफेस हो सकता है, ठीक है, या फिर आपका फील्ड यानी खेल का मैदान जहाँ आप खेलते हैं उसके बारे में हो सकता है। कोई भी क्या हो सकती है, एक स-, आ, आ, शेप हो सकता है, किसी भी टाइप का शेप हो सकता है, ट्रायंगल हो सकता है, रेक्टेंगुलर शेप हो सकता है, स्क्वायरल शेप हो सकता है। तो किसी भी शेप के बारे में नहीं, किसी भी टाइप का फील्ड हो सकता है, उसके बारे में हम, और फेंसेस यानी उसकी, अ, जो क्या है साइड्स हैं उसके बारे में पढ़ना, या उसके पैरामीटर्स हैं उसके बारे में पढ़ना है। तो उनके यहाँ पे हम मोस्टली इस चैप्टर में यानी क्लास फोर्थ में जो तुम्हारे पास मेन जो टॉपिक दे रखा है इसका Field and Fences का, वो है पैरामीटर। तो सबसे पहले हम पैरामीटर के बारे में जानते हैं कि पैरामीटर होता क्या है। देखो पैरामीटर क्या होता है, the sum of total length of the any shape. किसी भी शेप की जो आपके कोई भी आकृति, लाइक मैं बोलूँ कि इस तरह से कोई क्या है, इस तरह से कोई 3 centimetre, 4 centimetre, 6 centimetre and 2 centimetre, इस तरह का कोई फील्ड है, यानी एक कोई शेप है ऐसा, तो ये क्या पूरा है कि पैरामीटर क्या होगा। तो इसका पैरामीटर क्या होगा, तो लाइक ए है, बी है, सी है और डी है, इस तरह से एक क्या है, एक फील्ड है A B C D A, ठीक है। अब ये कह रहा है कि इसका पैरामीटर क्या, इससे पैरामीटर क्या होगा, आउटर बाउंड्री, जो इसकी टोटल, यहाँ से मैं चलना शुरू करता हूँ, यहाँ से ए से बी जाता हूँ तो इसकी लेंथ कितनी है, 3 सेंटीमीटर या 3 सेंटीमीटर, ठीक है। इसके बाद बी से मैं सी जाता हूँ तो ये कितनी है, 4 सेंटीमीटर, तो हमने लिख दिया प्लस 4 सेंटीमीटर, ठीक है। इसके बाद मैं कहाँ सी से डी आता हूँ तो ये कितनी है, 6 सेंटीमीटर, तो मैंने लिख दिया 6 सेंटीमीटर, ठीक है। देन मैं डी से ए आता हूँ तो ये क्या हो गया, 2 सेंटीमीटर प्लस 2 सेंटीमीटर। इसका जो टोटल सम है इसे कहते हैं हम पैरामीटर। ये जो हमने क्या किया, आउटर बाउंड्री पे जो राउंड किया, आउटर बाउंड्री, ऐसा नहीं कि मैं बीच में आ गया, यहाँ बीच में नहीं, बीच में नहीं आया मैं, मैं क्या किया, जो उस फील्ड का आउटर बाउंड्री है, आउटर बाउंड्री है उस फील्ड में घूमा, ठीक है, उस फील्ड में जितना मैं घूमा, जहाँ से इनिशियल पॉइंट से एंड पॉइंट तक, इनिशियल पॉइंट से और वही एंड जहाँ से हमने शुरू वहाँ तक की जो टोटल लेंथ होगी, यहाँ तक की जो टोटल लेंथ होगी, इसे क्या कहेंगे हम, पैरामीटर कहेंगे। तो it means parameter हो गया total outer boundary of the any shape. Parameter क्या होगा, total outer boundary of the any shape. तो ये आपके पैरामीटर के बारे में बात हो गई कि पैरामीटर हमें किसे कहेंगे कि टोटल आउटर बाउंड्री जो आपकी किसी भी शेप की है वो क्या होगा, पैरामीटर होगा। अब देखिए अलग-अलग टाइप का शेप, एक तो ये आपका बेसिक फार्मूला होगा कि जहाँ पे आपके पास कोई फार्मूला नहीं दे रखा है तो आप इस तरह से इसका क्या निकाल सकते हैं, पैरामीटर फाइंड आउट कर, कर सकते हैं। ये आप आगे फिफ्थ में भी पढ़ेंगे, ठीक है, Field and Fences में आप फिफ्थ में पढ़ेंगे, इससे एडवांस कोर्स पढ़ेंगे, क्वेश्चंस करेंगे। लेकिन यहाँ पे आपके पास केवल दो शेप के बारे में दे रखा है, एक है आपका रेक्टेंगल और दूसरा है आपका स्क्वायर। तो स्क्वायर क्या, रेक्टेंगल, सबसे पहले हम रेक्टेंग-, रेक्टेंगल पढ़ेंगे, उसके बाद हम स्क्वायर पढ़ेंगे। रेक्टेंगल का पैरामीटर कैसे फाइंड आउट किया जाता है और इस स्क्वायर का पैरामीटर कैसे फाइंड आउट किया जाता है। तो सबसे पहले हम दोनों शेप को कंपैरिजन करते हैं कि कौन से शेप को हम रेक्टेंगल कहते हैं और कौन से शेप को हम, अ, स्क्वायर कहते हैं। तो देखिए मैं एक रेक्टेंगल का एक, ये क्या हो गया, रेक्टेंगल हो गया, ठीक है। और यहाँ पे मैं एक शेप और बना रहा हूँ इसी के नीचे, जो हमारा क्या बनाएगा, स्क्वायर बनाएगा, ठीक है, जो क्या करेगा, स्क्वायर फॉर्मेशन, स्क्वायर का फॉर्मेशन होगा इस तरह से, ठीक है। अब देखिए, अब इसको हम डिफरेंस कैसे फाइंड आउट करेंगे कि कौन सा हमारा स्क्वायर है और कौन सा हमारा रेक्टेंगल है। तो देखिए रेक्टेंगल जो भी होगा, लाइक मैं इसको दे रहा हूँ A B C and D, जो आपका रेक्टेंगल होगा उसकी आमने सामने वाली साइड, यानी आमने सामने वाली साइड बोलें या अपोजिट साइड बोलें। सबसे पहले ये देखो साइड कौन सी हुई, तो साइड ये हो गई जैसे यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो एक साइड आपकी ये हो गई, ठीक है, इसे कहेंगे हम ए बी एक साइड हो गई। Then B C क्या हो गया, नेक्स्ट साइड हो गई, फिर सी डी क्या हो गया, नेक्स्ट साइड हो गए, एंड डी ए क्या हो गया, नेक्स्ट साइड। यानी टोटल साइड कितनी है इसमें, फोर साइड्स हैं। इस rectangle A B C D A में कितनी साइड है, फोर साइड्स हैं। अब देखिए कौन से आमने साइड, आमने सामने की साइड या अपोजिट है। देखो इसके सामने कौन सी है, डी सी, ए बी के सामने कौन सी साइड है, डी सी। तो ये क्या है आपस में, लाइक ये फाइव सेंटीमीटर है और ये भी फाइव सेंटीमीटर है, ठीक है। Then ये क्या है, आ, फोर सेंटीमीटर है और ये क्या है, फोर सेंटीमीटर है। जब आपके पास ऐसा कोई फिगर मिले जिसके अपोजिट साइड क्या हो, इक्वल हो, वो फोर साइडेड क्लोज फिगर हो, फोर साइडेड क्लोज फिगर हो, अपोजिट साइड क्या हो, इक्वल हो, तो वो क्या बनाएगा, रेक्टेंगल बनाएगा। उस शेप को हम क्या कहेंगे, रेक्टेंगल कहेंगे। क्या प्रॉपर्टी है, क्या प्रॉपर्टी, सबसे पहले इसकी क्या कंडीशन है कि वो फोर साइड होनी चाहिए। फोर साइड कैसा होना चाहिए, क्लोज फिगर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हमने यहाँ पे बना दिया, ये बना दिया, इस तरह से बना दिया और ये ओपन फिगर है, यहाँ से क्या है, ओपन फिगर, तो ये क्या नहीं होगा, रेक्टेंगल नहीं होगा या कोई भी शेप नहीं होगी इस तरह की। तो ये क्या होना चाहिए, रेक्टेंगल क्या होना चाहिए, फोर साइडेड क्लोज फिगर होना चाहिए और उसके अपोजिट साइड क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। तो जब आपके पास ये प्रॉपर्टी दिखेगी किसी फिगर में तो क्या हो जाएगा, रेक्टेंगल हो जाएगा।
नेक्स्ट जो पार्ट है, नेक्स्ट जो हमारा है, अगर हम इसके बारे में कहेंगे ए बी सी डी, इसका भी हमने नाम दे दिया। जब हम, ये भी क्या है, फोर साइडेड है, ये प्रॉपर्टी सेम हो गई, फोर साइडेड है, क्लोज फिगर है, क्लोज फिगर है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, लाइक हमारे पास ये क्या है, थ्री सेंटीमीटर है, ये थ्री सेंटीमीटर है, थ्री सेंटीमीटर है एंड थ्री सेंटीमीटर है। जब आपके पास ऑल साइडेड ऑल साइडेड क्या मिलेगी, इक्वल मिलेगी, चारों साइड क्या मिलेगी, इक्वल मिलेगी, तो उसको हम क्या कहेंगे, स्क्वायर कहेंगे। तो ये दोनों आपको, ये भी क्या है, फोर साइडेड क्लोज फिगर है, बस डिफरेंस कहाँ आ गया, इसके अपोजिट साइड क्या है, इक्वल है, और इसके ऑल साइड क्या है, इक्वल है। तो ये हो गया आपका रेक्टेंगल और ये हो गया आपका स्क्वायर। तो इन दोनों में, इन्हीं के बारे में हम आपको इस चैप्टर में पढ़ाएंगे कि कैसे होगा। अब देखो पैरामीटर की बात करेंगे तो पैरामीटर मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि पैरामीटर कैसे, एक तो तरीका आपका डायरेक्ट हो गया कि हम क्या करेंगे, A B plus B C plus C D plus D A, यानी इन सारी साइड्स का क्या कर दें, सम कर दें, तो हमें पैरामीटर मिल जाएगा। ऐसे यहाँ पे A B plus B C plus C D plus D A इसको कर दें तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, पैरामीटर आएगा। दूसरा यहीं से हमें क्या मिलता है, एक फॉर्मूला मिलता है, और उस, इसी से फॉर्मूला मिलता है तो, तो क्या कह सकते हैं, इसका जो पैरामीटर का रेक्टेंगल के लिए जो फॉर्मूला होगा क्या हो जाएगा, two into L plus B, यानी length plus breadth, two into length plus breadth के अकॉर्डिंग हमें रेक्टेंगल का फॉर्मूला जो पैरामीटर को फाइंड आउट करने के लिए यूज होता है वो है। अब वो कैसे निकलता है, क्योंकि ये साइडें आपस में इक्वल है, A B is equal to D C हो जाएगा, तो हम ए की वैल्यू रख देंगे यहाँ पे, बी सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, डी सी हो। तो ये आपके आगे का काम है, जब आपको फॉर्मूला ड्राइव करना सिखाएंगे सिक्स सेवन एट में, तो उस समय बता दिया जाएगा कि कैसे हम रेक्टेंगल का फॉर्मूला जनरेट करते हैं, ठीक है। ऐसे ही आपका स्क्वायर का, तो स्क्वायर के ऑल साइड इक्वल है, तो ऑल साइड इक्वल है तो क्या हो जाएगा, four multiple by sides, four multiple by side. तो यहाँ पे हम जो स्क्वायर का है, स्क्वायर के लिए the perimeter of the square equal to क्या हो जाएगा, four into side and perimeter of the rectangle equal to two into L plus B. और अगर आपको ये दोनों फॉर्मूला याद नहीं है तो आप टोटल करके इनका A B plus B C plus C D plus D A से उसको सॉल्व कर सकते हैं, आपको उतने ही नंबर मिलना है, ठीक है। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखें कि पैरामीटर सबसे जो बेसिक चीज़ है, बेसिक जो फॉर्मूला बनेगा वो कहाँ से बनेगा, the sum of the all sides. जो भी फिगर है वो, वो फोर साइडेड क्लोज फिगर हो सकता है, फाइव साइडेड क्लोज फिगर हो सकता है, थ्री साइडेड क्लोज फिगर हो सकता है, तो उसका जो पैरामीटर फॉर्मूला बाद में कैटेगराइज किए गए हैं, लेकिन जो पैरामीटर निकलेगा वो क्या निकलेगा, फोर साइडेड क्लोज फिगर, यानी total the sum, the sum of the all sides. ये क्या हो जाएगा इसका फॉर्मूला, इस बिना फॉर्मूले से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं।
तो अब यहाँ पे क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, find the perimeter of the square with given sides. अब यहाँ पे हमारे क्वेश्चन दे रखा है कि हमें क्या करना है, पैरामीटर फाइंड आउट करना है, किसका करना है, स्क्वायर का, ठीक है, किसका करना है, स्क्वायर का, विद the given sides, जिसकी साइड हमें नीचे दी गई है। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, side equal to six centimetre and हमें यहाँ पे क्या निकालना है, पैरामीटर निकालना है स्क्वायर का। हम क्या लिखेंगे, perimeter of square equal to, what is the formula of the perimeter of the square. तो ये क्या होता था, ये क्या होता था, स्क्वायर होता था जिसकी क्या होती थी, चारों साइड क्या होती, इक्वल होती। तो यानी इस तरह का कोई फिगर है, six centimetre, six centimetre, six centimetre and six centimetre, ये आपका स्क्वायर है। और इसका हमें क्या निकालना है, एक तरीका आपका ट्रेडिशनल तरीका मैंने जो बताया आपको कि six plus six plus six plus six, उससे निकाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे आपको ये पहले बता चुका हूँ, तो हम फॉर्मूले के अकॉर्डिंग करेंगे। तो फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला क्या होता है, पैरामीटर ऑफ द स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, four into side, four into side, ठीक है, फोर इंटू साइड। अब फोर तो फोर ही रहेगा, ठीक है। अब साइड कितनी दे रखी है हमारे पास, साइड दे रखी है सिक्स सेंटीमीटर, तो ये दे रखी है सिक्स सेंटीमीटर। तो फोर इंटू साइड यानी सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तो इसका जो आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। जो टोटल, जो टोटल हमारे पास पैरामीटर आएगा स्क्वायर का वो कितना आएगा, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। इसके बाद इसका नेक्स्ट पार्ट करते हैं, सी पार्ट करते हैं। अकॉर्डिंग टू बुक ले रहा हूँ मैं आपका सी पार्ट। सी पार्ट है ट्वेल्व मीटर, यहाँ पे साइड कितनी दे रखी है, ट्वेल्व मीटर, ट्वेल्व मीटर आपके पास साइड दे रखी है और इसका हमें क्या निकालना है, पैरामीटर निकालना है। तो क्या आ जाएगा, four into side, the perimeter of the square equal to four into side आ गया। अब हमें वैल्यू क्या करनी है, पुट अप करनी है, फोर मल्टीपल बाई ट्वेल्व, तो क्या आ जाएगा, आ, मीटर। यूनिट आप जरूर लिखें यहाँ पे, सेंटीमीटर है, मीटर है, किलोमीटर है, जो भी है। लेंथ की आएगी तो यहाँ पे लेंथ ही आए, लेंथ है तो लेंथ की अकॉर्डिंग हमारी क्या आएगी, यूनिट आएगी, ठीक है। तो क्या जाएगा, मल्टीप्लाई करो, ट्वेल्व की टेबल पढ़ो तो ट्वेल्व की टेबल हो तो ट्वेल्व फोर से कितना हो जाएगा, फोर्टी एट। वो मल्टीप्लिकेशन आपको पहले बता चुके हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा फोर्टी एट मीटर, तो ये क्या हो जाएगा, forty eight metre. Next question, next part है D part C. D part है आपका कितना, कितनी साइड कितनी दे रखी है, sixteen metre, sixteen centimetre, sixteen centimetre. तो यहाँ पे भी हमें निकालना है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिक्सटीन सेंटीमीटर हो जाएगा। पैरामीटर ऑफ द स्क्वायर आपका फॉर्मूला क्या रहेगा, सेम रहेगा, क्योंकि इसने बेसिकली आपके बेसिक क्वेश्चन में कहा find the perimeter of the square, square का निकालना है तो हम स्क्वायर के फोर इंटू साइड, ये फॉर्मूला हर किसी क्वेश्चन के लिए, स्क्वायर के जितना भी, स्क्वायर के जितने भी क्वेश्चन बने केवल साइड चेंज होती रहेगी, बाकी फॉर्मूला क्या रहेगा, सेम रहेगा, फोर इंटू साइड। तो ये क्या जाएगा अब सिक्सटीन सेंटीमीटर, तो सिक्सटीन से इसको क्या कर देंगे, तो हम क्या करेंगे, इसका सॉल्व करेंगे और सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा 64, तो ये हो जाएगा 64 सेंटीमीटर। तो I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा कि देखो ये क्या है, फॉर्मूला है four into side, four into side क्या है, फॉर्मूला है, और साइड की प्लेस में आपको क्या करना है, वो साइड से जो गिवन है क्वेश्चन में उसके अकॉर्डिंग वैल्यू पुटअप करते जानी है और आंसर निकालता, निकालते रहना है। तो I think आपको ये समझ में आया होगा। आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए, पीडीएफ फॉर्म में आपको दे दी जाएगी। सबसे पहले आप इसका बेसिक को समझिए कि बेसिक पैरामीटर क्या होता है, रेक्टेंगल का पैरामीटर क्या होता है और स्क्वायर का पैरामीटर क्या होता है और हम कैसे इसको फाइंड आउट करते हैं। मैंने पहले आपको इसको हम ज़रूरी नहीं कि इस फॉर्मूले से करें, डायरेक्ट हम सेफ को बना के क्या कर देंगे, सेफ को बना के हम क्या कर देंगे, उसको सॉल्व कर सकते हैं कि हमें कैसे निकालना है। ये मैं आपको फर्स्ट पार्ट में बता चुका हूँ और इससे पहले भी जब मैं पैरामीटर आपको समझा रहा हूँ तो उसके अकॉर्डिंग मैंने फिगर किया, तो जो बता चुका हूँ कि sum of all side, perimeter कर to the sum of all side, तो इस तरह से आपके पास क्वेश्चन बन सकता है। आपको ये समझ में आएगा तो आप इसको देखें, अच्छे से देखें और प्रैक्टिस करते रहें। Thank you, have a nice day.